आप अपना presentation कैसे finish करते हैं? आप अपना talk कैसे end करते हैं? आप अपनी बात कैसे खतम करते हैं? इस पर depend करता है कि आप birdeenед करता है कि आपको कितना याद रखेगी? क्या वो आपको कुछ दिन याद रखेगी और आपको सालों साल तर Ćद रखेगी? तो यह बहुत जाला जरूरी है कि आप अपने प्रेजेंटेशन टॉप को मास्टर फुली, कैप्टिविटेवली फ्लोस करें और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ऐसे नौ टिप्स जो आपकी इसमें बहुत करने वाले हैं इन तक वीडियो को जरूर दीखेगा अलो दोस्तो मेरे नामे हरेतो स्वास्तो आपको कम्यूनिकेशन पब्लिक स्पीकिंग इसमें बहुत सारा अमेजिंग वाले कॉंटेट मिने वाला है तो अगर आपने अब इतर सब्स्ट्राइब नहीं किया है लीस कंसेडर सब्स्ट्राइबिंग लेट्स गेट साटेट तो रिसर्ट शो करता है कि आपका सिर्फ स्टार्ट और इंड की याद करती है तो वेरी वेरी इपोर्टेंट कि हम अपना एंड बहुत ही अच्छे से तो जो आज के नोट टिप्स है उसके पहले चार्ट टिप्स है जो की डू नौट्स है जो चीजरे मिस्टेक जो आपको अवाइड करनी है और नास्क पांच मैं आपको ऐसे पांच तरीक्वे दुआंगा जिसको आप यूद करके एक मास्टर फुल इंड कर सकते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं तो चंसे हैं कि एचल डिपेंड की काइंड कर दिस हर चिसी को आपको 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 आइडिया नहीं है किसी ने आपसे वह पुष्टन पूष्ली आपको नहीं पूष्टने थे आपको इंपरेशन थवस्ट हो जाएगा आपको इंपरेशन विकाल हो जाएगा तो never end with a Q&A आप what you can do is you can say okay now for the next 5 minutes we will have a question and answer and then I have a final remorse that I want to say जो आप इस तरीकी से करते हैं तो you are still saving your face even if Q&A वे कुछ उपर नीचे हो गया you can still have a power closure to keep the impression high and tight. Let's go to tip number 2 वाल सारे लोगों की इनर्जी एंड तर आते आते लोगो अपना इंप्रेशन बनाना है अगर आपको masterfully end करना है आपका पेशली स्टार्ट और इंड आई नोट पर आपके लोगों को एनर्जी मेंस्टो तो देशोड फिल पावर्फुल मोटिवेटेट इसी भी अच्छे मोटिवेशन पर पिल आपके इस अपने खुछ नया दिखा रहें तो दुटेशन वीच्छ चुछ को रहें पर आए नोट फिल आपम और आपके लेट लोगोम दिया क्या आपको लोग को सीजन तू देखना है विट यू गिविंग अप्रेजेंटेशन अगर आपको कोई स्पीच देनी आपको टॉक्त देनी है वह विट प्लान एंड टोंट एंट्टीज एनिफिंग दिसक्स दूरिंग टॉक अगर आप लास्ट के ती सिकेंड या एक यह करना कहना क्या चाह रहे हैं मेक शूर कि यूर इंटिंग इस टाइट अन्यूर नाट लिविंग यूर ओडियंस क्लूलेस बहुत सारे मेरे साइंटिस्ट फ्रेंड जो लास्ट में कुछ इतना बड़ा जार्गन बहुं जाते हैं जिसका किसी को कोई आडिया नहीं है औ यूर ओडियंस इस तो डूंट दो इस और मिस्टेक्स इंड विड़ा नांसर एंड ओन लोग इनर्जी नोट असे प्लें थैंक्यू ऐसा कुछ पॉइंट लेकिया हो जिसके बारे में आपने पूरी प्रेसेंटेशन में बात ही नहीं की या ओडियंस को क्लूनेस कर दो तो थैं नहीं को कुछ बात में उसकी एक संपरी लिए अगर आपने आदेगें टेक्टो किया तो लास्ट के तीने पास्वेंट ने को रप्रेस्टि कैड़ो कि इस इस वाड वी इसकुछ धिसके रढूल ज्यू जीव गिवाटी रिगम घुल तर तेल एंछ यू जी तो तेल परसन का युकि रिलेवेंट हो जिससे वो कि रिबाग में छप जाएगा जो आप बात करना चाह रहे थे वो उसके बारे में छप जाएगा और एक्जामपल बहुत बार हम बात करते हैं कि हमारे प्रेजेंटेशन जह हम दे रहे हैं तो भी इंगेजिंग इच्ट भी फन और आप इसका और करते हैं फित कोड़ कोड़ आप जाएगा रिल्ल अन्याटे तो लाओ य आप बात चाहँ के रिल अल्यां पॉड्य। आ ढूंद पर जाएगा जाएगा इस मिख जाख प्राओ जाएगा जिए जाएगा। यहां आप ओंको जाख बात चाहँ आप Pichyot Joy and start spending 5 minutes every day on that. Now that is a challenge I want to give you and I want you to give to others. जब इसतर गया है तरिके रही चालेंज अपने झाओण्स अपने उडियंस को देते हैं, भी बरेकों इस प्रेशने को देते हैं, बर्धेन मेंबर्स घपने प्रड़बर मेंग चालेंग बूंबर्स पाल गारा रहा है। But if you are at certain level, this can prove to be a game changer. यह game changer हो सकता है, how you can actually circle back. So, अगर आपने हमारी वो सी नी देखी कि how to open your talk, I will put the link over here. And उसमें one of the best ways to open is by giving the story. इंड में इसको कहते है, circle back. जिसमें आपने जिस story से start किया था, उसी story पे आप end कर. आपने देखा होगा, बहुत सारे movies and web series में देखा होगा, आप एक opening scene होता है, और जब आपका climax होता है, तो ओपनिंग सी कर remaining part आपको बदाचा. तो अगर आप अपना keynote, अपना speaking, उस तरीके से plan करते हो कि वो circle back करता है, जहां से start किया था, वहीं पे finish होता है, that becomes an amazing unforgettable presentation. हर बड़ा motivation speaker, use that and that is called call to action. आप अपने audience को motivate करके उनको कुछ आपको call to action देना है, for example, go ahead and buy this book, go and subscribe to this channel, go and talk to three of your friends, go and call up your parents, what you are doing is, you are giving them a call to action. And when you do this, when you end your talk with a call to action, your audience feel motivated and inspired to take an action and that makes you unforgettable, that makes you memorable. आपको एक सम्मरी एदा हूँ, जो हमने 9 टिपस आज के डिसक्स की है, पहला पहने चार थीक जो आपको नहीं करने है, इंड वित a Q&A, इंड ओन लो एनर्जी नोड और जस्टिंग प्लिन थैंक्यू, बिसक्स की अपनी ओनी ओद हाँ, इंड एनर्जी प्लिन गोडोड एफ देन ओनाओ. and first one is giving a summary of what all points discussed, ending with a story or anecdote or a memorable relevant quote, giving them a challenge to work upon, number four is circling back to your starting story and fifth and the final tips or final way to end your presentation was to giving them a call to action. I hope आपको ये सारे 9 tips अच्छे लगे, please comment में बताएगा कौन से आपो सच्छे अच्छे लगा और आप कौन से और ऐसे टिप्स और ट्रिक्स यूज़ करते हैं आप तुने प्रेसेंटेशन को मास्टरफुली एंड करने के लिए As always, I'm gonna end with, until next time, keep learning, growing and keep going out of your comfort zone. This is Aritosh, I'm gonna see you in the next video, take care, stay safe and stay blessed.